Finally दोस्तों India ने टेस्ट मुकाबला जीत लिया है बांग्लादेश के खिलाफ और ये टेस्ट मुकाबला काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग देखने को मिला। उम्मीद है दोस्तों भारत ये टेस्ट मुकाबला जीत पाएगा, पर दोस्तों जिस तरीके से यशस्वी जायसवाल ने बल्लेबाजी करके दिखाया, इस तरीके से लगा दोस्तों टेस्ट एंड ट्वेंटी की तरह बल्लेबाजी करते हुए दिखाई दे रहे थे यशस्वी जायसवाल। बल्ले से साथ वो इतना खेले थे, कहने की बात है दोस्तों। बाकी में दोस्तों यशस्वी जायसवाल की बल्लेबाजी देखकर मजा आ गया। भाई दोस्तों स्पिन जो है सबसे ज्यादा बार जो है लगभग ग्यारह बार जो है मैन ऑफ द सीरीज बन चुके हैं। सोच सकती है ये अनोखा रिकॉर्ड बना दिया है आज भी ने। प्लस दोस्तों India जो है और 18वीं बार टेस्ट मुकाबले यानी कि लगातार 18 टेस्ट मुकाबले Test Series जीत चुका है। ये भारत के अपने आप में बहुत बड़ी अचीवमेंट है दोस्तों, because of Rohit Sharma, because of हमारे विराट कोहली की वजह से ऐसा कारनामा हम सभी को देखने को मिला। सो फाइनली दोस्तों बात कर लेते हैं दूसरे टेस्ट मुकाबले की, India vs Bangladesh के दूसरे टेस्ट मुकाबले जो कि खेला जा रहा था कहाँ, कानपुर में। और कानपुर का यह मैदान दोस्तों स्पेशली बल्लेबाजी के लिए जाना जाता है। पर दोस्तों यहाँ पर कुछ ट्विस्ट आया, रोहित शर्मा ने पहले टॉस जीतकर यहाँ गेंदबाजी करने का फैसला किया। नॉर्मली दोस्तों बांग्लादेश बल्लेबाजी जब करने उतरती है तो शुरू से दोस्तों बांग्लादेश की बल्लेबाजी हम सभी को काफी अच्छी देखने को मिलती है। बशर्ते दोस्तों जाकिर हुसैन जो है वो चल जाते हैं जीरो पे, वो अलग सी बात है। पर दोस्तों सभी के सभी बॉलर के <clears throat> जो काम नहीं आ पाते भारत के, और बांग्लादेश की बल्लेबाजी कुछ हद तक बेहतर हम सभी को देखने को मिलती है पहले दिन। और पहले दिन जो बांग्लादेश की बल्लेबाजी अच्छी होती है, और पहले दिन बारिश का भी थोड़ी आशंका देखने को मिलती है और बारिश भी होती है। मात्र आकाशदीप ही जो दो, दोस्तों ओपनर्स को आउट कर पाते हैं वहाँ ही। इसके बाद दोस्तों मोमिनुल हक का काफ़ी जोर बल्ला चलता है पहले दिन। उसके बाद जो है बारिश स्टार्ट होती है और ये बारिश दोस्तों जो कि पहला यानी कि पहले दिन स्टार्ट हुआ था वो दूसरे दिन तक चला, तीसरे दिन तक भी चला और फाइनल दोस्तों चौथे दिन खेल स्टार्ट होता है। और चौथे दिन जो है मोमिनुल हक की हम लोगों के उसका भी शानदार सेंचुरी देखने को मिलती है और इसी सेंचुरी की मदद से जो है बांग्लादेश जो है पहले इनिंग में जो है 233 बना पाता है। फिर इसको इसके जवाब में दोस्तों भारत जो है काफ़ी फास्टेस्ट तरीके से यानी काफ़ी ट्वेंटी के तरीके से दोस्तों चौथे दिन जो है यशस्वी जायसवाल का बल्ला हमें बड़ी जोर देखने को मिला। सबसे फास्टेस्ट फिफ्टी, सबसे फास्टेस्ट सेंचुरी, सबसे फास्टेस्ट डेढ़ सौ बार, दो सौ बार जो है भारत ने बनाया टेस्ट में, जो कि आज तक किसी भी टीम ने ऐसा कारनामा नहीं किया था, वो करके दिखाया टीम India ने। और फाइनली दोस्तों आप समझ सकते हैं यशस्वी जायसवाल का बल्ला बहुत जोर बल्ला बोलता हुआ दिखाई दिया दोस्तों, मजा आ गया बल्लेबाजी देखकर पहले ही चौथे पहले ही इनिंग में दोस्तों। और इक्यावन गेंद पर बहत्तर रन की धुआंधार पारी यशस्वी जायसवाल ने खेली, बारह चौके लगाए, दो छक्के लगाए एक सौ इकतालीस के स्टार्ट से। भाई दोस्तों कप्तान रोहित शर्मा तो अलग ही फॉर्म में नजर आ रहे थे, ग्यारह बॉल पे तेईस रन की पारी के लिए वो भी एक चौका लगा, तीन छक्के, यानी कि सोच सकती कि अठारह यानी कि छह अठारह हो गया दोस्तों, और एक चौका यानी बाईस रन जो है इसने जो सिर्फ बाउंड्री से बना है, वो भी टेस्ट में। तो ये भी अपना बहुत बड़ा अचीवमेंट है रोहित शर्मा की। फिर उसके बाद शुभमन गिल का भी बल्ला थोड़ा बहुत बोलता है, उनचालीस रन, कोहली भी बोलता है, राहुल भी बोलता है, दोनों का बल्ला बोलता है। कोहली सैंतालीस रन बनाते हैं, वो भी एज ए ट्वेंटी की तरह, पैंतीस बॉल पर सैंतालीस रन। वहीं दोस्तों राहुल का भी बल्ला बोलता है काफी जोर, और तिरसठ गेंद में अड़सठ रन की पारी राहुल भी खेलते हैं एज ए वनडे या फिर ट्वेंटी भी बोल सकते हैं आप इसको। सात चौका लगाते हैं और दो छक्का लगाते हैं, यानी कि India की बल्लेबाजी जो है काफ़ी फास्टेस्ट देखने को मिलती है और लगभग चौंतीस ही ओवर में दो सौ पचासी रन की पारी खेलते सोच सकते हैं। ये तो वनडे भी फास्ट हो गया दोस्तों, सोच सकते हैं टेस्ट के लिए नामुमकिन सा स्कोर था ये। फिर उसके बाद दोस्तों साकिबुल हसन और मेहदी हसन मिराज दोनों अच्छी बॉलिंग करते हैं और टीम India को जो है दो सौ पचासी पर ही रोक देते हैं और India जो है नौवां विकेट गिरने के बाद डिक्लेयर कर देता है। उसके बाद दोस्तों सेकंड एंड की बल्लेबाजी आती है और चौथे दिन के लास्ट सेशन में थोड़ा बहुत बल्लेबाजी सादमान इस्लाम और जाकिर हुसैन करते हैं, बट दोस्तों फिर जो है अश्विन की बॉलिंग अच्छी देखने को मिलती है, क्योंकि दोस्तों साकिबुल हसन अच्छी गेंदबाजी करती, स्पिनरों को मदद मिल रही थी, मेहदी हसन मिराज को मदद मिल रही थी, क्योंकि दोस्तों अश्विन को मदद क्यों नहीं मिलेगी, तो वही हुआ दोस्तों अश्विन की शानदार गेंदबाजी देखने को मिली हम सभी को चौथे यानी कि चौथे दिन के लास्ट में। और उसके बाद जैसे ही दोस्तों आज के दिन की शुरुआत होती है और बांग्लादेश बल्लेबाजी करने उतरता है और शुरू से ही दोस्तों भारत की गेंदबाजी काफी अच्छी देखने को हमसे मिलती है। बशर्ते तो सादमान इस्लाम जो है अपना हाफ सेंचुरी पूरा कर लेते, पर दोस्तों यहाँ जो है क्या बॉलिंग करके दिखाई है अश्विन ने, तीन विकेट तो अश्विन अश्विन निकालते। फिर उसके बाद दोस्तों काफी देर तक जड्डू को रोकने के बाद जब गेंद थमा जाती जड्डू को तो क्या फिरकी वाली गेंदबाजी करते दोस्तों, चाहे वो संटो हो, संटो का विकेट लेते हैं, चाहे वो दोस्तों लिटन दास हो उसकी शानदार विकेट लेते हैं, क्या वो साकिब हसन उसको डक पे भेजाते हैं और इस तरीके से दोस्तों जड्डू की शानदार गेंदबाजी देखने को हमसे मिलती है और जड्डू भी तीन विकेट निकाल लेते हैं बड़े ही धड़ाक तरीके से। मात्र दस ओवर में जो है जड्डू भी तीन विकेट निकालते हैं और बुमराह का तो बात ही जुदा दोस्तों, पांच में रन डाला दस ओवर में, अब वो भी तीन विकेट निकाला, तो ये बुमराह की सबसे बेस्ट गेंदबाजी हमसे देखने को मिलती है। और फाइनल दोस्तों India जो है टेस्ट मुकाबला जो है बस सात विकेटों से जीत चुका है और ये मुकाबला काफी ज़्यादा इंटरेस्टिंग देखने को मिला। और इस मुकाबला भारत जो है बड़ी आसान तरीके यानी फिर आता है 146 पर ऑल आउट हो जाती है बांग्लादेश और छियानवे का जो है टारगेट मिलता है भारत को। और भारत जब बल्लेबाजी करने उतरता है तो भारत जो है शुरू में थोड़ा सा लड़खड़ा जाता है, क्योंकि दोस्तों रोहित शर्मा मेहदी हसन की फिराक में आते हैं। फिर उसके बाद दोस्तों शुभमन गिल का विकेट तुरंत गिर जाता है। उसके बाद यशस्वी जायसवाल कोहली क्या फॉर्म में नहीं रहा था दोस्तों, फिर से हमें यशस्वी जायसवाल का हाफ सेंचुरी देखने को मिलता है और 45 गेंद पे इक्यावन रन की पर फिर से यशस्वी जायसवाल खेल देते हैं, आठ चौका एक छक्का लगाकर, और यशस्वी जायसवाल जो है मैन ऑफ द मैच बना दिया जाता है उनको। और फाइनली दोस्तों रोहित शर्मा जो है लगातार आठवीं बार जो है India को जिताकर Test Series ट्रॉफी उठा लेते हैं। तो वाकई में दोस्तों ये टेस्ट मुकाबला देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा ही आ गया दोस्तों वाकई में दोस्तों। और अगली जो टेस्ट की जो पारी खेलनी है वो न्यूजीलैंड के खिलाफ खेलनी है आपको न्यूजीलैंड में जाकर। सो फाइनली दोस्तों फाइनली ग्यारहवीं बार जो है रविचंद्रन अश्विन को प्लेयर ऑफ द सीरीज का अवार्ड दिया गया। वहीं दोस्तों प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड यशस्वी जायसवाल को दिया गया, उनकी बेहतरीन बल्लेबाजी इन टेस्ट को ट्वेंटी वाली बल्लेबाजी को बनाने के लिए। सो फाइनली दोस्तों भारत यह मुकाबला जीत चुका है। और आपसे को बता दोस्तों कि महान बॉलर मुथैया मुरलीधरन की बराबरी कर चुके हैं अश्विन, और ऐसा कारनामा यानी कि 11 बार जो है प्लेयर ऑफ द सीरीज का अवार्ड जो है मात्र टेस्ट के इतिहास में मुथैया मुरलीधरन ने जीता था, उनका रिकॉर्ड तोड़ के ये उनकी बराबरी करके जो है अश्विन यह काम करके दिखाया है। वहीं दोस्तों अगर बात की जाए भारत जो है लगातार ये 2013 से लेकर 2024 तक जो है लगातार जो है 18 टेस्ट मुकाबले जीत चुका है अपने घर पर, वो भी हारा नहीं है अभी तक। ये भारत का अपना में रिकॉर्ड है। प्लस दोस्तों तो ये थी बात फाइनली दोस्तों टेस्ट मुकाबला जीत चुका है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अगर आपको ये रिव्यू अच्छा लगे वीडियो को लाइक एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जैसे दोस्तों नाम है Cric Ammy. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।